गाइस वैसे तो हमें आइन मैन की हर एक मूवी में उसके सूट का एक अपग्रेड़िड वर्जन देखने को मिलता है लेकिन होमकमिंग मूवी में हमें आइन मैन के सूट का कोई अपग्रेड वर्जन देखने को नहीं मिला बलकि हम इस Civil War Movie के सूट पर ही नया पेंट करके दिखा दिया गया लेकिन कुछ रिपोर्ट्स की माने तो ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि उस ताइम सोनी वालों के पास Homecoming Movie के लिए इतना बजट नहीं था कि वो आइन मैन की सूट के लिए एक नया वर्जन क्रियेट कर पाएं इसलिए उन्होंने Civil War Movie का सूट उठाया और उस पर नया पेंट लगा कर उसे ही Homecoming Movie में यूज़ कर लिया अरे बाद